दोस्तों अगर आप भी एक YouTube Creator है तो आपको YouTube की Community Guidelines तो जरूर पता होगी YouTube पे जब भी आप कोई Content बनाते हैं तो Community Guidelines में ये मतलब होता है कि कोई भी जो Community है उसका violation नहीं होना चाहिए कोई भी harassment content नहीं होना चाहिए, sexual content नहीं होना चाहिए तो इस तरह से इसकी एक YouTube की Community Guidelines है जिसका हमें पारण करना होता है दोस्तों लेकिन दोस्तों कल एक गयसी घटना हो गई कि आप लोगों को भी पता है कि मैं कैसा content बनाता हूँ टेक्स से related content बनाता हूँ नहीं नहीं informative वीडियो लेके आता हूँ लेकिन दोस्तों मेरी एक वीडियो information related थी जिसे YouTube ने delete कर दिया है और दोस्तों delete करने के बाद उसने ये कहा है कि इस वीडियो में Community Guidelines का उलंगन किया गया है और content जो है वो violation कर रहा है Community Guidelines का इसके वज़ासे YouTube ने मेरी वीडियो को हटा दिया है YouTube platform से तो दोस्तों इस वीडियो को बनाने का purpose ये है कि अगर आप भी YouTube पे अच्छा अच्छा content बनाते हैं और YouTube पे वीडियो बनाते हैं YouTube creator है तो दोस्तों आपको Community Guidelines का पालन जरूर करना है और अगर आप ऐसा कुछ content बनाते हैं दोस्तों तो YouTube के नियमों का पालन जरूर करें और sexual harassment content ना बनाये जिसे आपकी वीडियो भी डिलेट हो दोस्तों मेरा content तो आप सभी लोगों को पता है कि टेक्स रिलेटेड है लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो मेरी वीडियो डिलेट हुई तो मैंने यहाँ पे अपील भी की थी तो इसका complete process अपील का मैं next वीडियो में आप लोगों को दिखाऊंगा लेकिन इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि आप लोग भी कभी अपना content जब भी बना YouTube पे तो community guidelines का फालन जरूर करें लेकिन ऐसा ना हो कि अगर आपका content अच्छा है और डिलेट हो जाता है तो आप लोग भी आसानी से अपील कर सकते हैं अपील के बाद दोस्तो वीडियो आ सकती है दोस्तो जिस content को मैंने बनाया था जिस informative वीडियो को मैंने बनाया था और upload किया उसको YouTube ने जो डिलेट कर लिया उस वीडियो को मैंने YouTube पे देखा लेकिन दोस्तो आप यहाँ पे स्क्रीन पे मेरा एक mail देख सकते हैं जो community guidelines का उलंगर जो हुआ उसका एक mail आया हुआ है जिसका screenshot मैं आप लोगों के साथ share करना चाहता हूँ तो आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं यहाँ पे तो दोस्तो आप भी community guidelines को लेकर की commentary guidelines को follow करके ही बनाएं वीडियो informative लगी है तो वीडियो को एक like करें और हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe जरूर करें